सब्सक्राइब करके गंड़ों पेस के लिए करता कि आप नए अपडेट पासगी तो फ्रेंस कैसे आप लोग उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे हो फिर से आ गया हूं प्लमी का एक नया वीडियो लेकर आपका दोस्त मैं हूं से किकला का जात तो चलिए वीडिय तो से इसो बाता पहुत्सक्त से शावhour आता है और रहे प्पासटा सब्सक्राइब मिल गए मेनेत का फल मिल गया यह वीदियों बंद लगता है तु चलिए मैं वीदियों को抄रों आप उससाज न यहां तो मैं आप लोग की कश बार इंशा सभी सेलीई नि обяз भॉवर्ट नहीं वह सेलो अगर आप लोग वाजबरेशिन को अलग करते हो और सावर एरी को अलग करते हो तो अच्छा रहेगा उसमें से आपको बातरों से अदर और ऑट्रॉं यानि कि सुखा और गिला एरिया तो शुखा एरिया में वाजबरेशिन और डबलू सी आएगा और गिला एरिया में जहें अगर आपका बातरों से है कि यहां पेसे गेट दिया होता है अगर आपका बात्रूम यहां पेसे गेट दिया होता है तो मैं आप लोग बता देता हूं कैसे कम करें यहां पर आप लोगों को प्रॉब्लम होगा क्या प्रॉब्लम होगा मैं आप लोगों बता देता हूं अगर आप लोगा सावर एरिया बात्रों खराब लगे सकते हो यह गलट जोनिंग है दो ड्राइए के बीच में एक वेट एरिया याने की दो लोगी सुखा एरिया के बीच में एक गिला एरिया एक गलत जॉनिंग है अगर इसको चेंज करके कि यहां पर से गेट है तो अगर आप लोग इसको चेंज करके यहां पर डबलू सी यहां पर बेशिन और यहां आप पट्थर लोग को आप लोग बाद में इसमें यूज कर सकते हो अमें आप लोग बाता देता हूं सावर कटन आता है सावर कटन यूज कर सकते हैं ग्लास भी यूज कर सकते हैं अगर नहीं भी करना है तो यहां पर पट्टी लगा देना है तो यह अलग हो जाएगा यहां पर इसका पानी यह आप लोगों ध्यान में रखने हैं अगर यह इससे क्या होता है दोस्तों पूरा बातरूम में पानी नहीं फैलता है और जो हाइजीन पॉर्ट इभी उसे बहुत जरूरी विए वातरूम का जो डॉब्लूसी और बेशिन का एरिये जो है वाजबेशिन का एरिये हमेशा से अलग होना चाहिए और सावर एरिये अलग होना चाहिए अगर आप लोग ऐसे बीच-बीच में कर देते हैं यहां पर टब्लूसी यहां पर सावर यहां पर वाजबेशिन तो आपका दोना बज में घीला रहेगा खराप भी लागेगा अच्छा काम नहीं होगा इसे फ्रें लेवल रहेगा चार वही चार का होगा तो और भी अच्छा है कि दोस्तों मैं आभी आप लोगों एक काम दिखा देता हूं आप एक हाली मार्वेल का पट्टी यूज हुआ है वहां पर सावर कटन या ग्लास यूज नहीं हुआ इसलिए वह होस्पिटल का ब्लॉग बात्र में तो और भी अच्छा रहेगा अगर आप अच्छा बात्रूम बनाना चाहते हो तो आपको आर्किटेक से साजेशन लेना बहुत जरूरी और भी बहुत सारा जो सिस्टेमेटिक है वह बात्रूम के अंदर होना चाहिए तो अगर आप लोगों को अच्छा बात्रूम बना पे मैंने आप लोगों को अभी प्लान में बताया था दो वाजवेशिंद चार टोयलेट और दो सावार एलिया और इसमें मेरा मैं समझाने का मकसद है तो आप लोग वीडियो में बने रहे जैसे कि देख सकते हो सबसुर्ण है और यहां पे टोयलेट का पॉइंट है वालंग डबलूसी लगने वाला है उसका पॉइंट है अभी फिनिसिंग बागी है फिनिसिंग बहुत जल्दी होगा मैं जैसी फिनिसिंग होगा तो मैं आप लोगों आपडेट इसका बताऊंगा मैं वीडियो इसका अपलोड करूंगा फिनिसिंग जो कैसे वा यह मार्विल का पट्टी लगा हुआ है यह मार्विल का पट्टी से मतलब कि डबलू सी एरिया और सावर एरिया जो है वहां पर पौन इंच का अपडाउन है इसलिए कि आपका पूरा बात रूम्हा पानी नहीं फैलेगा और यह हाईजिन पॉइंट पर के लिए बहुत प्रविल का ब्लॉक बात रूमें इसलिए इसमें सावर कटन नहीं आया है और ग्लाज भी नहीं आया है अगर आपका पार्सनल बात रूमें तो सावर कटन और ग्लाज यूज करोगे तो बहुत अच्छा है क्योंकि आपका कॉमट एरिया में पानी फैला हुआ रहता है करो जम के लाइक कर और एक बढ़ी सा कमेंट चोड़के जो मेरे लिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा के रखना मत बूलना इसलिए दबा के रखो क्यूंकि मैं कभी वीडियो अपलोड करूंगा तो आप लोगो नोड़ी पिकिसन मिल जागा और आप खुमा सिधी बजा, सिधी बजा के फोल भाया आलेश्वे अर भाया आलेश्वे अर चाचु आलेश्वे, अर भाया आलेश्वे